Telangana में Warangal का कितना महत्व है ये उसे एक्सप्लोर करने के बाद ही पता चलता है। हैदराबाद के बाद Telangana का दूसरा सबसे बड़ा शहर Warangal है और ये शहर अपने आप में कई मंदिरों, स्मारकों और ऐतिहासिक इमारतों जो कई सालों का इतिहास अपने आप में समेटे हुए है उसको दर्शाता है। और Warangal में घूमने लायक बहुत सारी जगह है, जैसे कि Warangal किला, भद्रकाली मंदिर, 1000 pillar temple, खुश महल, ऐसी कई सारी जगह है। तो ये सारी जगह तो हम एक दिन में एक्सप्लोर कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास ज़्यादा समय है और अगर आप Warangal ट्रिप के लिए 2 से 3 दिन दे सकते हैं तो आप Warangal के आसपास कई जगह घूम सकते हैं। ये जगह भी काफी सुंदर है और मन को मोह लेती है। तो आज के वीडियो में हम ऐसी ही जगह के बारे में जानेंगे जो Warangal से 100 किलोमीटर के दायरे में घूमने लायक जगह है। तो सबसे पहला है कुलपाकजी जैन मंदिर। ये 2000 साल पुराना श्वेतांबर जैन मंदिर Telangana के यदाद्री भुवनगिरी जिले के कोलानुपाका गांव में स्थित है। ये हैदराबाद से 80 किलोमीटर दूर हैदराबाद Warangal नेशनल हाईवे 163 पर स्थित है। मंदिर में 3 देवता हैं, भगवान ऋषभनाथ, भगवान नेमीनाथ और भगवान महावीर। भगवान महावीर की छवि हरे पत्थर से बनाई गई है और इसे माणिक्य स्वामी और जीवन स्वामी के नाम से जाना जाता है। मंदिर का हाल ही में जीर्णोद्धार किया गया है और इसमें विजिटर के लिए आधुनिक सुविधाएं हैं। दूसरी जगह जो Warangal से 100 किलोमीटर के दायरे में है वो है पाखल झील। पाखल झील बहुत ही सुंदर हरी भरी हरियाली और सीनिक ब्यूटी के साथ घिरी हुई है। आप यहाँ अपना बहुत ही अच्छा समय बिता सकते हैं। Warangal से लगभग 60 किलोमीटर दूर ये एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल आकर्षण का केंद्र है और भारत के Telangana राज्य के Warangal जिले में नरसनपेट के पास एक कृत्रिम यानी कि मैन मेड झील है। साथ ही इसके 8 किलोमीटर की दूरी पर एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी 350 वर्ग मील के क्षेत्र में फैला हुआ है। यहाँ का मौसम बहुत ही अच्छा होता है। इस क्षेत्र में बाघ, चीते, लकड़बग्घे आदि ऊंची मीनारों से देखे जा सकते हैं। पाखल झील घड़ियालों से भरा है ऐसा कहा जाता है। अनुमान है कि इसे सन 1213 में काकतीय वंश के राजा गणपति देव ने बनाया था। अगला प्यारा और खूबसूरत मंदिर आप देख सकते हैं वो है श्री वीर नारायण मंदिर। श्री वीर नारायण मंदिर Warangal के सबसे लोकप्रिय पर्यटन स्थल में से एक है। Warangal से 82 किलोमीटर दूर है। श्री वीर नारायण मंदिर 403 ईस्वी में बना एक प्राचीन मंदिर है जो नलगोंडा के कोलानुपाका गांव में स्थित है। ये अत्यधिक पूजनीय मंदिर भगवान विष्णु के अवतार श्री वीर नारायण को समर्पित है। मंदिर की वास्तुकला बहुत ही अच्छी है और ये चालुक्य वास्तुकला शैली से मिलती जुलती है। ये Warangal में एक महत्वपूर्ण विष्णु मंदिर है। ये मंदिर कोलानुपाका बस स्टेशन से 1 किलोमीटर और जैन मंदिर से 1.5 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। आप यहाँ पर भी विजिट कर सकते हैं जब आप कोलानुपाका का जैन मंदिर विजिट करने आए तो, और हैदराबाद से Warangal की ओर जा रहे हैं तो। अगला स्थल आप Warangal से विजिट कर सकते हैं वो है रामप्पा मंदिर, जिसे रुद्रेश्वर मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। हिंदू भगवान शिव को समर्पित एक काकतीय शैली का हिंदू मंदिर है, जो भारत के तेलंगाना के मुलुगु जिले के पालमपेट गांव में स्थित है। ये मुलुगु से 15 किलोमीटर, वारंगल से 66 किलोमीटर और हैदराबाद से 209 किलोमीटर की दूरी पर है। जुलाई 21 में ramappa temple को एक UNESCO world heritage site declare किया गया था। इस मंदिर की खासियत ये है कि इसको इतनी हल्की ईंटों से बनाया गया है कि वो आसानी से पानी में तैर सकती है। इस मंदिर को बनने में करीब 40 साल लगे। दीवारों पर विस्तृत नक्काशी की गई है और मंदिर के खंभों पर नक्काशी की गई है। काकतीय रुद्रेश्वर टेम्पल, जो कि ramappa temple के नाम से जाना जाता है, ramappa temple 13वीं शताब्दी में बनाया गया है और ये टेम्पल तेलंगाना का 800 साल पुराना स्मारक है। ramappa temple हैदराबाद से वीकेंड पर जाने के लिए मशहूर जगहों में से एक है और तेलंगाना में सबसे महत्वपूर्ण विरासत स्थलों में से एक है। तो यहाँ पर तो मस्ट विजिट बनता है अगर आप वारंगल गए तो। अगली प्लेस आप वारंगल से घूमने जा सकते हैं वो है भीमोनी पदम जलप्रपात। ये वाटरफॉल वारंगल शहर से लगभग 55 किलोमीटर की दूरी पर है। यहाँ पहुँचने के लिए बस या टैक्सी से जा सकते हैं। बारिशों के बाद सभी ओर सुहावना मौसम होता है और झीलों में भरपूर पानी होता है, तो ऐसे में बारिश के बाद झरने सबसे अच्छे दिखाई देते हैं। हालांकि अन्य मौसम में भी भीमोनी पदम वाटरफॉल का दृश्य सुंदर दिखाई देता है और देखने लायक होता है। तो यहाँ पर आप विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर पहुँचने के लिए आपको लगभग 1 घंटा 20 मिनट का समय लग सकता है। अगली खूबसूरत जगह जहाँ आप जा सकते हैं वारंगल से वो है laknavaram झील। वारंगल से लगभग 70 किलोमीटर दूर गोविंद पेट मंडल में स्थित laknavaram झील एक लोकप्रिय पिकनिक स्पॉट है। ये झील बहुत ही सुंदर है। झील का निर्माण 13वीं शताब्दी ईस्वी में काकतीय वंश के शासकों द्वारा किया गया था। पहाड़ियों के बीच छिपी laknavaram झील काकतीय शासनकाल के दौरान बनाई गई थी और इसे इरिगेशन के रूप में यूज किया जाता था। इसका एक और आकर्षण का केंद्र है वो है सस्पेंशन ब्रिज। ये हैंगिंग ब्रिज आपको झील में बने छोटे से द्वीप पर ले जाता है। यहाँ पर आप बोटिंग भी कर सकते हैं और शांति का अनुभव कर सकते हैं। इतना सुंदर यहाँ लगता है। अगली खूबसूरत जगह जो वारंगल से आप जा सकते हैं वो है Bogatha waterfall. Bogatha waterfall Warangal से 140 किलोमीटर की दूरी पर है। खम्मम जिले का एक शानदार वाटरफॉल है। राज्य का दूसरा सबसे बड़ा वाटरफॉल है बोगता वाटरफॉल। बोगता वाटरफॉल गिरते पानी और आजू-बाजू के सुंदर परिसर से एक बहुत ही नयनरम्य दृश्य प्रस्तुत करता है। इसे तेलंगाना का नियाग्रा फॉल भी कहा जाता है। इस वाटरफॉल को देखने के लिए थोड़ा सा कुछ दूरी पर पैदल चलना पड़ता है। ये उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छा है जो ट्रैकिंग में रुचि रखते हैं। बारिशों के बाद तो झरने और भी खूबसूरत निखर के आ जाते हैं। Eturnagaram wildlife sanctuary.
Eturnagaram wildlife sanctuary Warangal से 100 किलोमीटर की दूरी पर है और यहाँ जाने के लिए आपको लगभग सवा दो से ढाई घंटे लग जाते हैं बाय रोड। गोदावरी नदी के किनारे स्थित ये अभयारण्य देश में अपनी तरह का एक अनूठा अभयारण्य है। भालू, चिंकारा जैसे दुर्लभ जानवरों को देखने के अलावा यहाँ पर ब्रेथ टेकिंग व्यूज आपको मिलेंगे। एरिया का तीन चौथाई हिस्सा मैदानी है, जबकि बाकी हिस्सा झरनों और नदियों के साथ पहाड़ी इलाका है। अभयारण्य में ट्रैक या जीप सफारी एक टूरिस्ट एक्टिविटी हो सकती है, तो यहाँ पर आप जरूर विजिट कर सकते हैं। तो अगर आपके पास दो से तीन दिन है वारंगल में घूमने के लिए तो आप वारंगल के आसपास की खूबसूरत जगह जरूर घूम कर आएँ। आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज को जो कि वारंगल जा रहे हो। और नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पर क्लिक कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंचे। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।